बच्चों, मैंने कल आप लोगों से विज्ञान के कुछ सवाल घर से याद करके लाने के लिए कहे थे। क्या आप लोगों ने याद किए हैं?
हाँ सर, मैं याद करके लाया हूँ।
हाँ सर, मैंने भी पढ़ाई की थी, मैंने भी याद किए हैं।
पायल, आपने कोई जवाब नहीं दिया। क्या आपने कल पढ़ाई नहीं की थी?
सर, कल मेरी तबीयत खराब हो गई थी, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि मैं प्रश्नों के जवाब दे सकूँ।
ठीक है, पहला प्रश्न राजू से करते हैं। राजू, ये बताओ कि सौर मंडल किसे कहते हैं?
सर, सूर्य और उसके चारों तरफ़ चक्कर लगाने वाले ग्रह, उपग्रह, उल्कापिंड एवं धूमकेतु के समूह को सौरमंडल कहते हैं।
बहुत बढ़िया राजू, आपने बहुत सही जवाब दिया है, आप बैठ जाओ। अब अगला प्रश्न रोशनी आपसे है, सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं और उनके नाम भी बताओ।
सर, सौर मंडल में कुल आठ ग्रह हैं, जिसमें सबसे पहला बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण और सबसे अंत में वरुण है।
रोशनी, आपका जवाब भी सही है। अगला प्रश्न पायल से है। पायल, ये बताओ, सूर्य क्या है?
सर, सूर्य सौर मंडल का केंद्र है और ये एक तारा है।
आप तीनों लोगों ने सही जवाब दिए। अब आप बैठे बैठे जवाब दीजिएगा जो आगे प्रश्न पूछे जाएँगे। राजू, ये बताओ कि सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है?
सर, मुझे इस प्रश्न का जवाब नहीं पता है।
सर, क्या मैं इस प्रश्न का जवाब दे सकती हूँ?
हाँ हाँ रोशनी, बिल्कुल क्यों नहीं दे सकती हो? बताओ।
सर, सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह बुध है।
बिल्कुल सही जवाब है रोशनी। अब पायल, आप ये बताओ कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है?
सर, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है।
बिल्कुल सही जवाब है पायल। अब आप लोगों से अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कितने दिन में पूरी कर लेता है? जिसको भी इसका जवाब आता है, हाथ खड़ा करे।
सर, मुझे इस प्रश्न का उत्तर आता है।
बहुत बढ़िया रोशनी, कल तुमने अच्छी तैयारी की है। चलो इस प्रश्न का जवाब बताओ।
सर, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा तीन सौ पैंसठ दिन 6 घंटे 48 मिनट और पैंतालीस दशमलव पाँच एक सेकंड में पूरी कर लेती है।
बहुत बढ़िया रोशनी, राजू और पायल, आप लोग भी ध्यान से पढ़ाई किया करो। अच्छा राजू, अब आप एक प्रश्न का जवाब दो, दिन और रात क्यों होते हैं?
सर, पृथ्वी के अपने अक्ष या धुरी के चारों तरफ़ घूमने के कारण दिन और रात होते हैं।
सही जवाब है राजू। अब आप लोगों से अगला प्रश्न है, पृथ्वी से सूर्य की औसत दूरी कितनी है? यानी कि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी कितनी है?
सर, पृथ्वी से सूर्य के बीच की जो औसत दूरी है वो है चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर।
बहुत बढ़िया पायल, आपका जवाब बिल्कुल सही था। अब रोशनी, एक अंतिम सवाल है, इसका जवाब आप दो। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लगता है?
सर, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ दशमलव तीन मिनट का समय लगता है।
बहुत बढ़िया, आप लोगों ने घर से अच्छी तैयारी की थी। रोज इसी तरह से पढ़ा करो। आप लोग आगे के प्रश्न कल याद करके आइएगा, वो प्रश्न आप लोगों से कल पूछे जाएँगे।
थैंक यू सर, हम कल याद करके आएँगे।
जी सर, हम अच्छे से याद करके आएंगे। थैंक यू सर, मेरी तबीयत अब कुछ ठीक है, मैं और अच्छे से पढ़ के आऊँगी।
वेरी गुड बच्चों, मिलते हैं अगली कक्षा में।